नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल न्यू एकेडमी में। आशा करते हैं सभी मित्र अच्छे होंगे और बेहतर ढंग से तैयारी कर रहे होंगे। तो मित्र, आज हम लोग पढ़ेंगे भारत की न्यायपालिका। न्यायपालिका से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हें हम कवर करेंगे। जैसे सुप्रीम कोर्ट से जितने क्वेश्चन बन बनते हैं इंपॉर्टेंट उन्हें कवर करेंगे, हाई कोर्ट से जो बनते हैं उन्हें कवर करेंगे, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से बहुत कम ही क्वेश्चन आते हैं तो उन्हें भी हम लोग कवर करेंगे इस वीडियो वीडियो के माध्यम से। तो आप अंत तक बने रहना। अगर अच्छा लगे तो शेयर सब्सक्राइब करना, अगर अच्छा लगे तो शेयर सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नए हो तो। ठीक है मित्र, शुरू करते हैं हम लोग उच्च न्यायालय। पहले हम लोग तीनों को कंपैरिजन करके मित्र इस तरीके जिस तरीके से हमने अरेंज किया है, तीनों को कंपैरिजन लिस्ट करके लिस्टिंग किया है, इस तरीके से आप भी एक लिस्ट बनाइए, साथ साथ बनाइए और एक बार ही इसको पढ़ो ताकि जो है बार बार हमें पढ़ने की आवश्यकता ना हो। एक बार एग्जाम में, लास्ट टाइम एग्जाम में जाते समय रिवीजन कर लो बस। तो मित्र पहले आते हैं, अगर पूछता पहला पॉइंट आता है आ, पर, मतलब प्रथम मुख्य जो होता है न्यायाधीश सुप्रीम को सुप्रीम कोर्ट का कौन है, पहला कौन था? तो हीरालाल कानिया, पहला पॉइंट ये हो गया। इसके बाद इसमें तो कोई है नहीं, क्योंकि यहाँ उच्च न्यायालय में तो कोई है नहीं, क्योंकि इसमें हर डिस्ट्रिक्ट में होता है और हर ज़िले में होता है, डिस्ट्रिक्ट मतलब राज्य, हर राज्य में होता है, तो उसमें जो होता है हर तरीके से होते हैं। तो इस तरीके से हम इसमें पहला नहीं कह सकते, इस तरीके से भी राज्य में हो, जिला का भी है, तो ये नहीं हो। तो पहला जो होता है सुप्रीम कोर्ट में पहला जो है महिला कौन थी, पहला महिला मुख्य न्यायाधीश पूछता है सुप्रीम कोर्ट की कौन थी, तो फातिमा बीबी हो जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विभिन्न एग्जाम प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। और यहाँ भी उच्च न्यायालय की प्रथम महिला पूछता है मुख्य न्यायाधीश कौन थी, तो लीला सेठ है। अभी तक जो हुई है लीला सेठ हुई हैं। इसके बाद आते हैं, ये पॉइंट हो गया हम लोगों के पास। अब दूसरे पॉइंट कॉलम पे आते हैं, शपथ देखेंगे। शपथ कौन दिलाता है? सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाते हैं। बस शपथ जो है यहाँ राष्ट्रपति दिलाते हैं, अगर हाई कोर्ट पूछता है तो राज्यपाल दिलाते हैं दोस्त। यहाँ इतना ध्यान देना जरूर, राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं, हाई कोर्ट के न्यायाधीश की शपथ कौन दिलाता है तो राज्यपाल दिलाते हैं बस। बाकी नियुक्ति आप देख रहे हैं राष्ट्रपति दिलाते हैं, हाई कोर्ट की भी नियुक्ति राष्ट्रपति दिलाते हैं। अगर यहाँ आ जाते हैं जिला, जिला न्यायालय की जो है नियुक्ति कौन करता है तो राज्यपाल करते हैं हाई कोर्ट के जज की सलाह पर। और अन्य न्यायाधीश की भी नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करते हैं। ये देख लिया। और कार्यकाल वाला क्वेश्चन पूछता है, सेम सेम डायरेक्ट पूछता है। सुप्रीम कोर्ट का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो पैंसठ वर्ष का होता है। अगर हाई कोर्ट के पूछता है, हाई कोर्ट का कार्यकाल कितना होता है? तो बासठ वर्ष होता है।
ठीक है मित्र, ये देख लिए। त्यागपत्र की बात आता है तो राष्ट्रपति को देते हैं, और जो होता है ये हाई कोर्ट के न्यायाधीश जो होते हैं ये भी त्यागपत्र राष्ट्रपति को देते हैं। मित्र जो है सब कुछ सेम ही है, राष्ट्रपति का होता है, सब सेम है। आ, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में सब सेम है, बस शपथ की जो बात आती है आप लोग यहाँ से अलग से देखना। शपथ, शपथ की जो बात आ रही है राज्यपाल दिलाते हैं, यही डिफरेंट बात है यहाँ। इस चीज़ को आप लोग नोट डाउन इसी तरीके से करना तो गलती नहीं होगी। अब वेतन देख लेते हैं, वेतन से भी क्वेश्चन पूछता है, मतलब मुख्य न्यायाधीश जो होता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो होता है उसका वेतन कितना होता है, तो दो लाख अस्सी हज़ार होता है। और अन्य जो न्यायाधीश होते हैं उनका वेतन कितना होता है, तो दो लाख पचास हज़ार होता है। अब यही जो आपका दो लाख पचास पचास हज़ार हुआ सुप्रीम कोर्ट के अन्य जजों का, वही जो होता है यहाँ मुख्य जज का हो जाता है। हाई कोर्ट में मुख्य जज का वेतन कितना होता है, तो दो लाख पचास हज़ार होता है। और अन्य न्यायाधीशों का वेतन कितना होता है, दो लाख पच्चीस हज़ार। ठीक है मित्र, इतना हम लोगों ने इन्हें अच्छे से कवर कर लिया। इतना ये पॉइंट आप लोगों को हर एग्जाम में जो वन डे एग्जाम होते हैं लगभग लगभग यहीं से क्वेश्चन पूछता है। ठीक है मित्र, इसको देख लिए। इसके बाद हाँ, ये जो आ, सुप्रीम कोर्ट का गठन सर्वप्रथम किस एक्ट के द्वारा किया गया था, तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो होता है इसका गठन किया गया था। लेकिन जो है इसकी स्थापना स्थापना कब किया गया, तो भारत भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा। तो ठीक है मित्र, हाँ यहाँ एक पॉइंट और बन रहा है, अच्छी अच्छी पॉइंट बन रहा है कि जो वेतन होता है इनका वेतन जो है राज्यों के संचित निधि द्वारा दिया जाता है हाई कोर्ट के, और पेंशन जो होता है भारत के संचित निधि द्वारा दिया जाता है। ये दोनों पॉइंट हम लोग देख चुके हैं। अब आते हैं महत्वपूर्ण आर्टिकल जो होते हैं, इन्हें हम लोग कवर करते हैं। जैसे कि महत्वपूर्ण आर्टिकल देखते हैं हम, पहले इन्हें कवर करते हैं। जैसे कि एक एक सौ चौबीस में क्या है, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना करना, पहला यही पूछ लेता है किस अनुच्छेद में, किस आर्टिकल में जो होता है सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गठन की बात की गई है, तो एक सौ चौबीस में है। और इसके बाद जो इम्पोर्टेंट है ये देख लेते हैं हम लोग पहले पहले। एक सौ चौबीस चार में क्या है, पद से हटाने के लिए। जो मित्र पहला वीडियो सुप्रीम कोर्ट का वीडियो नहीं देखें वो, वो लोग वहाँ जाके अच्छे से सब इसके बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा किया है, वहाँ से जाके इसको कवर कर लेंगे। दो सौ एक सौ चौबीस में क्या है, पद से हटाने का, किस तरीके से हटाया जाता था, जैसे सिद्ध कदाचार हो गया, असमर्थकता हो गया, इस तरीके से हटाया जाता है। वेतन किस में, किस आर्टिकल में है, एक सौ पच्चीस में है। ये हम लोग देख लिए। यहाँ अब हाई कोर्ट में आ जाते हैं। हाई कोर्ट में क्या है, दो दो सौ चौदह में, में कहा गया है राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट होगा। और दो सौ पंद्रह में क्या कहा गया है, हाई कोर्ट का एक अभिलेखी न्यायालय भी होगा। ठीक है। और दो सौ सत्रह, सोलह, दो सौ सत्रह में, दो सौ सत्रह में क्या है, गठन की बात की गई है। और दो सौ, अरे सॉरी, दो सौ सोलह में गठन की बात की गई है। दो सौ सत्रह में क्या है, नियुक्ति की बात की गई है।
इधर हम लोग देख लेते हैं जिला न्यायाधीश। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति किस आर्टिकल में आता है? 233 में आता है। 234 में विधि मान्यकरण हो गया। ये देख लिया हम लोग। इसके बाद आते हैं, यहाँ देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जो होता है कि एक ये आर्टिकल 127 जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पूछता है तदस्थ न्यायाधीश की नियुक्ति किस आर्टिकल में है? तो 127 में। कौन करता है? तो राष्ट्रपति जी करते हैं। ये इंपॉर्टेंट हो गया। और 127 हो गया न्यायिक पुनर् पुनर्विलोकन जो हो गया 127 आर्टिकल में है। और 143 जो होता है सुप्रीम कोर्ट से परामर्श करने की शक्ति किसको है? राष्ट्रपति को है, राष्ट्रपति को प्राप्त है। राष्ट्रपति चाहे उनकी सलाह माने या ना माने, उसके लिए राष्ट्रपति जी बाध्य नहीं है। किस आर्टिकल में आता है? आर्टिकल 147 43 में है। ठीक है मित्र, ये देख लिए हम लोग। इसके बाद आते हैं कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं, इन पे इनको हम देखते हैं। जैसे कि पूछता है कि पहला पॉइंट देख रहे हैं, इंदु मल्होत्रा। इंदु मल्होत्रा पहली महिला वकील हैं जिन्हें सीधे सुप्रीम कोर्ट में के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन देखना, अगर ये पूछता है तो इंदु मल्होत्रा लगाना, ठीक है। इसके बाद जो होता है और जो होता है सेकंड पॉइंट पर हम लोग देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पद पर सर्वाधिक लंबी अवधि तक कौन रहा है? तो वाई जी वाई बी चंद्रचूड़ जी थे। और सबसे कम पूछता है तो कमल नारायण सिंह हो गए। ठीक है मित्र, ये देख लीजिए। और इसके बाद थर्ड पॉइंट पर आते हैं, बी रामास्वामी। बी रामास्वामी के विरुद्ध जो है तेरह मई उन्नीस सौ तिरानवे को लोकसभा में महाभियोग का प्रस्ताव लाया गया है। महाभियोग का यहाँ प्रयोग नहीं किया जाता है, इन, इन, यहाँ राष्ट्रपति के जो है किया जाता है महाभियोग का, लेकिन उसी तरीके से इनका भी किया जाता है। जैसे कि ठीक है, तो किसके पास अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? बी रामास्वामी के विरुद्ध लाया गया था। कब लाया गया था? ग्यारह मई उन्नीस सौ तिरानवे को लाया गया था। और एक पॉइंट और बनता है यहाँ से इम्पोर्टेंट, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली है तो उस समय जो होता है सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश जो होता है उनके पद पर पद उनका संभालता है। ठीक है मित्र, तो इस पद को संभालने में कौन किया था पहला? तो यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि जस्टिस एम हिदा हिदायतुल्लाह जो हैं राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे। ये भारत के मुख्य न्यायाधीश थे। इन्होंने जो है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के दोनों के पद खाली होने पर ये एक बार किए थे। तो और यहाँ हम देख लेते हैं, हाई कोर्ट में देख रहे हैं, देख लेते हैं। पहला पॉइंट क्या है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम महिला कौन थी? प्रथम महिला पूछता है कौन थी? अन्ना चंडी थी। और प्रथम और मुख्य न्याय अगर मुख्य न्यायाधीश पूछता है तो लीला सेठ हो जाएंगी। इस तरीके से क्वेश्चन को बारीक से समझिएगा। अगर मुख्य पूछता है प्रथम मुख्य महिला न्यायाधीश कौन थी हाई कोर्ट की, तो लीला सेठ हो जाएंगी। अब जो होता है कि अगर वैसे में पूछता है तो अन्ना चंडी हो गई। ठीक है मित्र, इस तरीके से यहाँ देख लिए। और जो होता है अगर हाई कोर्ट का पूछता है, अरे सुप्रीम कोर्ट में पूछता है तो सुप्रीम कोर्ट में फातिमा बीबी हो जाएंगी। अगर वैसे में पूछता है तो जो होता पहली महिला वकील जो होता है इस तरह इंदु मल्होत्रा हो जाएंगी। इस तरीके से मित्र आप लोग जो है जिस तरीके से अरेंज करके लिखा गया है इस तरीके से आप लोग लिखेंगे। कुछ पॉइंट जो है जब इतना तैयार हो जाएगा कुछ पॉइंट इसमें और ऐड कर लीजिएगा आप लोग और ऑब्जेक्टिव लगाइएगा, इससे बहुत मदद मिलेगी आपकी। ठीक है मित्र, फिर अपना अपना ख्याल रखना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, धन्यवाद।